एक तरफ से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ने दी है भारत का 2023 का World Cup फेल करने की धमकी, तो उसी तरफ से पाकिस्तान से मजा लिया है भारतीय पूर्व कप्तान विराट Kohli ने। अब इसे आप कोइंसिडेंस कहें, विराट Kohli की चाल कहें या फिर कुछ भी कहें, लेकिन विराट Kohli का सोशल मीडिया पे ये पोस्ट डालना इस समय पर फैंस को बहुत ज्यादा भा रहा है। तो क्या कुछ ऐसा पोस्ट किया है विराट Kohli ने Ramiz Raja के उस भड़काऊ बयान पर, उसके बारे में आपको बताएंगे इस वीडियो में। हम सभी ने देखा बीती शाम से ही pcb के चेयरमैन Ramiz Raja का एक बयान सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा चर्चाओं में आ रहा है, जहां उन्होंने कहा है कि अगर इंडिया नहीं आएगा पाकिस्तान में खेलने के लिए Asia Cup, तो बाबर आजम की टीम भी भारत नहीं जाएगी World Cup खेलने के लिए, और अगर ऐसा हुआ तो World Cup को देखेगा कौन जब उसमें पाकिस्तान नहीं खेल रहा होगा। एक तरफ से भारतीय क्रिकेट फैंस को Ramiz Raja साहब का यह बयान पसंद नहीं आ रहा है, जहां उनके अकॉर्डिंग अगर पाकिस्तान World Cup नहीं खेलेगा तो World Cup की पॉपुलैरिटी सारी ही खत्म हो जाएगी, जो शायद बहुत गलत बयान है उनकी तरफ से। लेकिन उसी के साथ आज सुबह हमने देखा विराट Kohli ने अपने इंस्टाग्राम, फेसबुक और हर सोशल मीडिया हैंडल पर एक पोस्ट साझा किया है। पहले आपको दिखाते हैं वो पोस्ट क्या है।
यहाँ पर विराट Kohli ने इंडिया पाकिस्तान का World Cup 2022 का मैच याद करते हुए लिखा, 23 अक्टूबर 2022 का दिन मेरे दिल में हमेशा खास रहेगा। क्रिकेट के खेल में ऐसी ऊर्जा पहले कभी महसूस नहीं हुई। क्या सुहानी शाम थी वो।
यहां आप देख सकते हैं विराट Kohli को आई है 23 अक्टूबर की याद। हालांकि इस पूरे कैप्शन के अंदर विराट Kohli ने कहीं पाकिस्तान नहीं लिखा, लेकिन हम सब भारतीय फैंस जानते हैं कि इंडियन क्रिकेट के टर्म्स में 23 अक्टूबर 2022 शायद विराट Kohli डे कह देना चाहिए। जिस तरह से विराट Kohli ने खेली थी पाकिस्तान के सामने वो मैच विनिंग नॉक, और ये नॉक शायद विराट Kohli के करियर की सबसे बेहतरीन पारियों में से एक है। और विराट Kohli ने ये पोस्ट डाली भी कब है? World Cup खत्म होने के लगभग 15-20 दिनों के बाद। उस मुकाबले को खत्म हुए एक महीने से ज्यादा का समय हो गया है, लेकिन विराट Kohli का ये पोस्ट आता है Ramiz Raja साहब के इस बयान के तुरंत अगले दिन, जो भी पाकिस्तान से तालमेल खाता है। लेकिन विराट Kohli ने एक तरफ से इस पारी को याद किया है, दूसरी तरफ से Ramiz Raja साहब का एक बयान आया है जो भारतीय क्रिकेट फैंस को पसंद नहीं आ रहा है, जो शायद गलत भी है। इसका उदाहरण आपको इस एग्जाम्पल से भी दिया जा सकता है। इंडिया जिम्बाब्वे का मैच जो मेलबर्न के मैदान पर खेला गया था, उसे देखने के लिए बयासी हजार से ज्यादा लोग आए थे, और पाकिस्तान का जो फाइनल खेला गया था उसी मेलबर्न के मैदान पर, उसे देखने के लिए कुछ अस्सी हजार लोग आए थे। यह दर्शाता है किस तरह से पाकिस्तान का World Cup ना खेलने से भी शायद पॉपुलैरिटी उतनी कम ना हो। हालांकि हमें सिर्फ इंडिया पाकिस्तान का मैच मिस करना पड़ जाएगा जरूर। लेकिन क्या कुछ है आपका कहना विराट Kohli के इस पोस्ट के बारे में और Ramiz Raja साहब के उस बयान के बारे में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।